दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि रिकार्डिंग इस्टूडियो में आप कौन से ऐसे कंडेंसर माइक्रोफोन यूज कर सकते हो जो सबसे कम बचटके हो और अच्छी क्वाल्टी में अपनी वोरकल को रिकार्ड कर सके तो चले दोस्तो वीडियो को से फर्ष्ट नंबर पे हमारा माइक आ जाता है Samsung C03 Multi Pattern Condenser Microphone जो मैं खुद यूज करता हूँ अभी इसका मैंने एक Unbox वीडियो बना चुका हूँ अपने यूटूब चनल पर अप्लोड कर चुका हूँ अगर आप इस Samsung C03 Multi Pattern Condenser Microphone का अगर आप Unbox वीडियो और Review वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जाकर के आप देख सकते हो और दोस्तो जो मैं आज इस वीडियो में जो माइक के बारे में बताने वाला हूँ उन सभी चारो का लिंक डिस्क्रिप्शन में देदूँगा आप जाकर के आप उसको अनलाइन अमेजान पर परचेस कर सकते हो तो फर्श नंबर पे हमारा माइक आ जाता है Samsung C03 Multi Pattern Condenser Microphone अब दोस्तो ये काम क्या करता है कैसे करता है तो यहाँ पे इसका नाम रिखा है Multi Pattern Condenser Microphone Multi Pattern Condenser Microphone इसलिए कहा गया है क्योंकि दोस्तो इसको आप सामने से भी रिकार्ड कर सकते हो यानि कि फ्रंट से रिकार्ड कर सकते हो बैक से रिकार्ड कर सकते हो आप चाहो तो चारो ओर से यानि कि Surrounding में भी अपने ओकल को रिकार्ड कर सकते हो इसके नोब भी यहाँ पे दिए गई है जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो और मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ यहाँ यहाँ पे देख सकते हो इसके नोब को तो तीन यहाँ पे आपको दिख रही होंगी नौफ यानि कि जो एट के जैसा बना हुआ है यानि कि आप आमने से यानि कि सामने से और पीछे से भी अपने ओकल को रिकार्ड कर सकते हो और उसके बाद में सबसे ऊपर वाला है आप सामने से रिकार्ड कर सकते हो उसके बाद मे आप इसको अगर purchase करना चाहते हो तो link description में दे दूँगा आप इसको purchase कर सकते हो दोस्तों काफी अच्छा माइक है मैं भी यूज कर रहा हूँ और एक माइक आ जाता है यहाँ पे दूसरे नंबर की बात करें अगर हम EKGP120 एभी दोस्तों काफी अच्छा माइक है इसका बचट की अगर बात करें तो 6999 रुपय का आपको मिल जाता है जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो और यह भी दोस्तों मेरे एक फ्रेंड्स के पास था और इसका भी दोस्तों एक अच्छी क्वाल्टी में ओकल रिकार्ड होता है यहाँ पे देख सकते हो बाकी आपके रिकार्डिंग के उपर है कि कैसे आपका एकोस्टिक रूम है कैसे सिंगर गाता है कैसे आप अपने गाने का मिक्स करते हैं कैसे आप मास्टिंग करते हैं कैसे आप ओकल के प्रोसेसिंग करते हैं उससाब से अपने ओकल को रिकार्ड करता है बाकी माइक सभी ये चीज़ इतना एक अगर आप ज्यदा अच्छे बजट का माइक लोह गे तो उतने आपके औहल को सुनने को काफे ऐसे आपके कुसरा समाएक आप स्क्रस्च वह अच्छा सा माइक का जाता है बीडियो टेकनिका का दोस्तो ये भी के पास है जो हमारा फ्रेंड्स ये काफ़े अच्छे से यूज कर रहा है, काफ़े अच्छा इसका आइडियो क्वालिटी है यहाँ पर दोस्तो कॉडियोट कंडेंसर माइक्डेंसर स्टूडियो माइक्रोफोन इसका नाम है दोस्तो यह आपको सबसे जदा बचट का मिल जाता है लगभग 11,000 रुपेका यह भी दोस्तो काफ़ी अच्छा माइक है यह भी आप अपना जीरो डीवी पे और मैनस 10 डीवी पे रिकार्ड कर सकते हो दोस्तो जो मैंने आपको चार माइक के बारे में बताया हूँ आप इनको जाएंगे और इससे हाइक काटेगरी मिल जाएंगे लेकिन मैंने आपको अच्छी क्वालटी वाले माइकट और कम बजट वाले माइक के बारे में कहा है तो तो दोस्तों यह चार माइक आपके लिए काफी वेस्ट है आप इनको यूज़ कर सकते हो और दोस्तों अगर आप description में दे दिया जाएगा आप इनको purchase कर सकते हो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लेगे तो please वीडियो को like करें हमारे YouTube चैनल को subscribe करके बिल आइकन को जोड़ दवाएं